हेलो दोस्तों स्वागत है आप लोगों मेरे YouTube चैनल B.E.A. Civil Engineer में दोस्तों आज के वीडियो में हम लोग सर्कुलर कॉलम का B.E.A.S निकालना जानेंगे कि सर्कुलर कॉलम का B.E.A.S कैसे निकाला जाता है दोस्तों आज के वीडियो में यही बात करेंगे सर्कुलर कॉलम के बारे में चलिए इस कमाल की वीडियो को सुरू करते हैं बिना किसी देरी के दोस्तों जो हमारे पास कॉलम है उसकी डाया 600 mm है इसमें हम लोग 6 सरिये यूज कर रहे हैं मेंन बार 16 mm डाया की इसमें टाई हम लोग 8 mm की सरिये दे रहे हैं कॉलम की हाइड की बात की जाये तो इसकी हाइड 3.5 मिटर है टाई हमें 200 mm की रहे है यह कॉलम में हमें डक लेक लेंथ भी देना है 16 डी सबसे पहले हम लोग क्या करते हैं सबसे पहले हम लोग जो हमारा main बार है उसका cutting length निकालते हैं दोस्तों हम लोग को पता है कि 6 number sharp main बार हम लोग use कर रहे हैं column में तो इसका cutting length कैसे निकालते हैं इसका formula क्या होता है वो जानते हैं इसका formula length of the column column की length plus duck leg length ये वाली length और minus bend bend क्या है जब आप सरीया आपकी सरीया ऐसे आएगी तभी तो आप इसे bend करेंगे तो यह हमारा duck leg length दे पाएंगे तो जीतने भी आपके main बार हैं सब में आपकी bend होगी ठीक है तो यह हमारा bend होगा तो इसे कैसे calculate करेंगे तो length of column क्या है length of column हमारा 3.5 meter है 3.5 meter है जब इसे आप लोग mm बदलेंगे क्या करेंगे 1000 से multiply कर देंगे तो यह हमारा हो जाएगा 35 mm 35 mm हो गया है जो हम लोग डख लेंथ दे रहे हों कितना दे रहे हैं 16 डी जो हमारी में में बार है उसकी डाय कितना है 16 डी तो 16 इंटू 16 तिक 16 इंटू 16 माइनस बेंड आपको पता होगा कि जो तो हमलोग डिडेक्ट करते हैं 25 डीडिगरी पे 1 लेते हैं 90 डीडिगरी पे टूद लेते हैं 135 जेते हैं तो हमारा कितने पर यहां पर बेंडोराãy 75 डी लेते हैं 25 वहिख लेंगे तो नहीं है दी क्या आया हमारा सोला एम तो या सोला एम जब आप इसे कैलकुलेट करेंगे तो हमारा 3724 सेमिम आयेगा या 3.724 मीटर दोस्तों जब मेन बार की कटिंग लेंथ निकल जाए उसके बाद जो हमारे टाई लग रहे हैं इसमें टाई बाद उसका हम लोग कटिंग लेंथ निकाल लेते हैं ठीक है तो सबसे पहले तो हम लोग यह निकालेंगे कि इसमें लग रहे हैं तो उसके लिए क्या फर्मूरा होता है लेंस आप कॉलम बटा सेंटर टू सेंटर जो इस पैसिंग ए यह प्लस वन तो लेंस आप कॉलम क्या है हमारा पहतीसो, 3.5 मीटर, फैन्टी तो, बाटा, क्या है, स्प्रेसिंग क्या है, डिएट सो एमेम सेंटर टु सेंटर, भाग देंगे, प्लस वन कर देंगे, तो हमारे निकल क्या जाएगा, तेईस नमबर, चिक, उसके बाद हम लोग क्या करेंगे, cutting length निकालेंगे lateral tie का ठीक है तो इसका cutting length कैसे निकालते हैं सबसे पहले तो जो हमारे पास column है circular column उसका परीजी निकालेंगे कैसे निकालते हैं 2 π.60R प्लस इसमें हमारा hook length आ रहा है 2 connecting length हैं तो hook length क्या लेते हैं हम लोग 10D लेते हैं hook length हुग लेंथ कितने हुग है हमारे एके और एके दो तो क्या करने कि तू टैमस आप 10 एंटु टी इसमें बेंड क्या है यह हम 90 डिग्री बेंड लेते हैं इसमें सर्कुलर कॉलम में तो बेंड अभी मैंने आपको बताया कि पैताली डिग्री पे वन डी नाइटी डी पे टू टू टाइम्स अब 2D 2 टाइम्स अब 2D तो दो इंटू पाई कमान अब जानते हैं 3.14 प्लस आर अब आर कैसे कल्कुलेट करेंगे जब यह हमारा इसमाल डी समाल डी कल्कुलेट करेंगे इसका आधा कर देंगे तो हमारा आर भी निकल जाएगा कैसे कैलकुलेट करेंगे जो हमारा डाया है कॉलम की 600 मैनेस इधर का कबर और इधर का कबर 40 मैनेस 40 और यह जो हमारा टाई है टाई का हाफ ढ़ाया इदर से और हाफ डाया इधर से मैनस चार्ट मैनस चार्ट मैनस कालेता है छेह सो माइनस अथाक है तो में कितना निकल के चला आएगा 500 512 निकल के चला आएगा कितना दी तो इसका आदा कर दें डिका आदा कितना होगह ईंडीका ऑदा हमारा एंडिकल के चला एगा तो इसका आदा कितना होजाए गावाना इससा चलाया कितना हुजामना हुद को इन तो भी ऋलनुग इसमें पुट्ट कर देंगे टुन 2-3.14 अर खानंत वैलिव कि दो सचपन प्लस इसे हम लोग डी करेंगे जब आप इसे कैल्कुलेट करेंगे तो हमाने निकल करेंगे तो आपका में बार का कटिंग लेंथ निकल गया लिटरल टाई का कटिंग लेंथ निकल लिए तो आप क्या करेंगे इसका हम लोग चार्ट बना लेंगे चार्ट में सबसे पहले रीज़िए नंबर लिखते हैं फिर टाइस आप बार कटिंग लेंथ अधाया वार कितने नंबर्स लग रहे हैं लेंथ ट्व लैंद उसके बाद हम लोग वेट कैल्कुलेट कर लेते ह तो हम लोगs पहले में बार का cutting length निकाल निकालनाय हों में लियकर के चलते हैं में बॉटक शेप क्या है है। ही हां भी prisoner में बार का फोल सील में कितनी नंबर हमारे हैं मैं भाट छे नंबर से कितना cutting length निकल के आया 3.724 3.724 जब आप लोग total length निकालेंगे तो कैसे निकालेंगे जो हमारा length आया है न नंबर सब बार में multiply कर दीजिए तो हमारा total length निकल के चला आता है तो total length हमाने निकल के चलाएगा 22.34 तीक है यह मीटर में यह जितने भी हमारे quantity है सब मीटर में वेट कैसे निकाला जाता है आपको पता होगा कि सरीया का unit weight जब निकाला जाता है मीटर में तो उसका फार्मूला होता है डी स्कॉर वट्टा 112 इसमें आप कितने सरीया हो जो भी स जालना रहेगा तो यह फर्मूला आप लोग यूज कर सकते हैं तो वेट निकालने के लिए चुक्त हमें total weight निकालना है तो डी स्कॉर बट्टा 162 डी स्कॉर के जगए पर क्या लिकिया हम सोला की सरीया है सोला गूरे सोला एल हमारा कितना है तो हमारा टूटल वेट निकल के चलाएगा पैती दस्मूल तीन जीरो केजिंग फिर हम लोग लेटरल टाई लेंगे लेटरल टाई कसे पहमारा कुछ इस प्रकार से हैं जो डाया आप सरीया है किता है डाया पर आठे में में कितने नंबर्स लग रहे हैं तेस नंबर लग का लिए एक तो कि तो इसको इसना करें तो इस फिर फिर कर देंगे तो डी के जगे क्या रखेंगे एट का स्कुर्प अक्सों और निकल कि आया उन ताली इसम्यों नो थी जब आप इसना कलेट करेंगी पंदलत दसम्नों 77 केजी आएगा जो e- 16 kg हम इसे माल लेंगे तो ज ब्लाइक कर दो दोनों को एड कर देंगे तो हमारा टोटल वेट निकल के चला आएगा टोटल वेट हमारे निकल के चला आएगा एक क्यांव दस्मनों तीन केजी इसका हम लोग 5% ले लेंगे वेस्टेज हमारा टोटल वेट निकला टोटल वेट क्यांव दस्मनों तीन केजी पांच परसेंट वेस्टेज लेके चलते हैं वेस्टेज तो इसका निकल के चलाएगा 5 परसेंट 2.56 इसे एड कर देंगे अधर टोटल हमारा जो ग्रास वेट निकल के आएगा वास वेट निकल के आएगा 53.86 एक फ्रक्शिमेंट इतना आ जागा 54 केज़ ठीक है तो जो हारी शरीया लगे है उत लिए कॉलम में मैं वह 64 χेजी क्रोन् único सरीया लगागा तो दोस्तो ऐसे ही हम लोग शर्कॉलर का वी पिश vibrations निकालते हैं अग्या शकुत आप है उमिद्द करता हूं कि वीडियो है आप लोगो समझ अ personal वीडियो समझ में नहीं आया है, कोई पॉइंट समझ में नहीं आ रहा है, तो उसे कमेंट करके बताएं, उसे भी सॉल्व कर दिया जाएगा, तो दोस्तों आज के वीडियो में बस इतना ही, अगले वीडियो में तब तक के लिए जये हिंद। झाल